गाइस, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 30 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को जरूर पढ़ें। कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हाईची सेकंड नामक ऑपरेशन किस एजेंसी से संबंधित है? W H O, I U C N, U N H R C या फिर इंटरपोल? सही आंसर होगा option D, an operation code name Haiti second is related to Interpol. देखिए, इंटरपोल ने एक ऑपरेशन चलाया जिसका नाम है हाईची सेकंड। तो कई देशों की पुलिस ने इसमें पार्टिसिपेट किया और 1000 से भी ज़्यादा इंडिविजुअल्स को यहाँ पर इन्होंने अरेस्ट किया है जो कि साइबर फाइनेंशियल क्राइम से संबंधित रहे। तो यहाँ पर 20 कंट्रीज़ से भी ज़्यादा की जो पुलिस है उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया इंटरपोल के साथ मिलकर, और इनमें जो है भारत भी पार्टिसिपेट, भारत ने भी पार्टिसिपेट किया है। बाकी आपको जानना चाहिए, इंटरपोल यानी कि इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर्स लियोन फ्रांस में है। इसकी स्थापना 7 सितंबर 1923, सेवन्थ ऑफ सितंबर 1923 को हुई थी और इसके प्रेसिडेंट हैं अहमद नासिर अल राइसी। डब्ल्यू एच ओ द्वारा वेरिएंट ऑफ कंसर्न करार दिया गया ओमिक्रॉन पहली बार किस देश में पाया गया? जापान, बेल्जियम, इंग्लैंड या फिर साउथ अफ्रीका? सही आंसर होगा option D, Omicron dubbed as variant of concern by WHO was first discovered in South Africa. तो देखिए, इस पर तो हमने एक सेपरेट वीडियो मॉड्यूल भी बना रखा है, आप देख सकते हैं अगर ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो। ओमिक्रॉन नाम का एक वेरिएंट मिला है कोविड नाइन्टीन का, जिसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न कहा गया है, यानी कि चिंता का विषय इसको बताया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। तो ये जो डेल्टा अब तक का जो सबसे संक्रामक वेरिएंट माना जा रहा था, तो उससे भी काफ़ी खतरनाक है, ट्रांसमिसिबल है। तो ये सबसे पहले साउथ अफ्रीका में मिला, बोट-, बोट्सवाना में मिला, उसके बाद फिर उसके बाद ये बेल्जियम, इसराइल, हांगकांग, यहाँ सभी भी मिला है। चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल का उद्घाटन किस राज्य में हुआ है? आसाम, मणिपुर, नागालैंड या फिर मेघालय? सही आंसर होगा option D, cherry blossom festival was inaugurated in Meghalaya. तो देखिए, 3 दिन का चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल 2021 मेघालय की कैपिटल शिलोंग में इनॉग्रेट किया गया। यहाँ के चीफ मिनिस्टर कॉनरेड के संगमा के द्वारा। साथ ही जापान के जो एम्बेसडर हैं इंडिया में सतोशी सुजुकी, ये भी यहाँ पर मौजूद रहे। तो 25 से 27 सितंबर तक ये सेलिब्रेट किया गया है। बाकी आपको जानना चाहिए मेघालय की कैपिटल शिलोंग है, जिसे स्कॉटलैंड ऑफ द ईस्ट के नाम से भी जाना जाता है। कई बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन कि स्कॉटलैंड ऑफ द ईस्ट किस सिटी को बोलते हैं, आंसर होगा शिलोंग। गवर्नर है सत्यपाल मलिक, चीफ मिनिस्टर है कॉनरेड संगमा। भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option C. So Harshwanti Bisht has been appointed as the first women president of the Indian Mountaineering Foundation. तो देखिए उत्तराखंड से आती हैं, पर्वतारोही हैं हर्षवंती बिष्ट। तो ये फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बन गई हैं इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन की। आपको जानना चाहिए जो ये इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन है इसका हेडक्वार्टर्स दिल्ली में है। उन्नीस सौ सत्तावन, नाइनटीन फिफ्टी सेवन में इसकी स्थापना हुई थी। भारतीय रेलवे किस राज्य में दुनिया के सबसे ऊंचे पुल घाट का निर्माण कर रहा है? मणिपुर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश या फिर अरुणाचल प्रदेश? सही आंसर होगा option A. The Indian Railways is construction the world's tallest bridge pier in Manipur. तो देखिए इंडियन रेलवे जो है वर्ल्ड का टॉलेस्ट ब्रिज पायर ये मणिपुर में कंस्ट्रक्ट कर रहा है और ये जो ब्रिज है ये 111 किलोमीटर लंबे जिरीबम इम्फाल रेलवे प्रोजेक्ट का हिस्सा है। आपको बता दें इसकी जो हाइट है समुद्र तल से ये 141 मीटर की है, 141 मीटर्स की है। और अब तक का जो सबसे टॉलेस्ट पायर ब्रिज है ये है माला रिजे का वायडक्ट, जो कि मॉन्टेनेग्रो में है, यूरोप में, 139 मीटर का। तो अब इसकी भी हाइट को क्रॉस कर जाएगा ये 141 मीटर का ये बनने जा रहा है मणिपुर में। बाकी आप जानते हैं कि मणिपुर की कैपिटल इम्फाल है, chief minister N Biren Singh है, गवर्नर है ला गणेशन। अच्छा, एक चीज़ आप या और याद रखिएगा, मणिपुर से संबंधित ही Current Affairs है तो यहीं पर इसको कवर कर लेते हैं। नॉवलिस्ट हैं बेरिल थांका, जिनको लाइशराम बिरामंगोल सिंह के नाम से भी जानते हैं, तो इन्हें Manipur state award for literature 2020 दिया गया है इनकी book I and the then island के लिए। तो ये मणिपुर से संबंधित है इसलिए मैंने सोचा यहीं पर ऐड कर देते हैं इसको। आगे बढ़ेंगे। स्किलिंग एकेडमिक्स के लिए क्रेडिट सिस्टम तैयार करने के लिए गठित दस सदस्यीय समिति का नेतृत्व कौन करेगा? डीपी सिंह, मनोज आहूजा, निर्मलजीत सिंह कालसी या फिर अनिल दत्तात्रेय सहस्त्रबुद्धे। सही आंसर होगा option C. So Mister Nirmaljeet Singh Kalsi will head the 10 member committee set up to draw credit systems for skilling and academics. तो देखिए स्किलिंग एंड एकेडमिक्स के लिए क्रेडिट रेटिंग सिस्टम बनाने के लिए यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने 10 मेंबर का एक पैनल बनाया है और इसके जो चेयरमैन होंगे ये National Council for Vocational Education and Training, इसके जो चीफ हैं निर्मलजीत सिंह कालसी, ये इस कमेटी को हेड करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कमेटी रहेगी ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जरूर इसको नोट डाउन कीजिएगा।
किस राज्य में सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाओं में सबसे कम सी सेक्शन दर है, जो मातृ और शिशु मृत्यु को रोकने के लिए महत्वपूर्ण देखभाल प्रदान करने में असमर्थता का संकेत देती है? बिहार, पंजाब, गुजरात या फिर उत्तर प्रदेश? सही आंसर होगा option A. So Bihar has the lowest C-section rate in public health facilities, indicating inability to provide critical care to prevent maternal and infant deaths. देखिए यहाँ पर पहले भी हमने इस ये जो national family health survey data है इससे संबंधित क्वेश्चन किए हैं, तो इसी का ही एक रिपोर्ट है। ये बताया गया है जो प्राइवेट हॉस्पिटल है, तो यहाँ पे अगर दो लेडीज़ जा रही हैं, जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, एक्सपेक्टिंग हैं, तो अगर दो लेडीज़ जा रही हैं डिलीवरी के, तो उनमें से जो एक है वो सी सेक्शन होना ही यहाँ पर भारत में होता ही है। यदि आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जा रहे हैं तो प्राइवेट हॉस्पिटल में ज़्यादातर सी सेक्शन डिलीवरी होती है, ये हम सभी जानते हैं। सी सेक्शन यानी कि सिजेरियन सेक्शन, जो ऑपरेशन से डिलीवरी होती है उसको बोलते हैं सी सेक्शन। तो देखिए यहाँ पर यह भी बताया गया इन्होंने कि 40.9% से बढ़कर 47.4% ये अब जो है परसेंटेज है अगर हम प्राइवेट मेडिकल फैसिलिटीज़ की बात करें जहाँ पर कि सी सेक्शन डिलीवरीज होती हैं। 2014-15 की बात करें तो 17.2% सी सेक्शन से होती थी, लेकिन अब 2019-20 में 21.5% तक ये आंकड़ा पहुंच गया है, ऐसा कहा गया है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के डेटा ने। इसका मतलब 5 में से एक वुमेन, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल में जाए या फिर पब्लिक हॉस्पिटल में जाए, उसकी सी सेक्शन डिलीवरी होती है। इसी तरह से और भी आंकड़े दिए हैं। यदि आप वेस्ट बंगाल के हैं तो आप इन आंकड़ों को देख सकते हैं, कश्मीर के हैं इन आंकड़ों को देख सकते हैं। बाकी ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि बिहार, यहाँ पर सबसे कम सी सेक्शन डिलीवरी देखी जाती है। जो पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज़ में जाता है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाता है, तो केवल 3.5% सी सेक्शन डिलीवरी यहाँ पर हो पाती है। किस ऐप ने भारत में अपनी भुगतान सेवा पर उपयोगकर्ताओं की संख्या को दोगुना करके 40 मिलियन करने के लिए विनियामक अनुमोदन प्राप्त किया है? पेटीएम, व्हाट्सएप, गूगल पे या फिर अमेजॉन पे? सही आंसर होगा option B. So WhatsApp has won regulatory approval to double the number of users on its payments service in India to 40 million. तो देखिए थोड़ा विवाद चल रहा था यहाँ पर, तो अब ऐसी खबर आ रही है, सोर्स से ही यह खबर आई है कि व्हाट्सएप ने जो है यहाँ पर रेगुलेटरी अप्रूवल पा लिया है और जो इसके पेमेंट सर्विस पर जो यूज़र्स हैं उनकी संख्या 40 मिलियन करने का इसको अप्रूवल मिल गया है। आपको बता दें व्हाट्सएप की मालिक फेसबुक है और फेसबुक ने हाल ही में अपना नाम कर लिया है मेटा। इकोनॉमिस्ट गांधी नामक पुस्तक के लेखक कौन है या लेखिका कौन है? रेणुका मरूफ रजा, जयतीरथ राव या फिर चंद्रहास चौधरी? सही आंसर होगा option C. So Jai Tirath Rao is the author of the book titled Economist Gandhi, the roots and the relevance of the political economy of the Mahatma. काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी ये बुक भी आपके लिए।
आगे बढ़ते हैं। कंटेस्टेड लैंड्स नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? अनीता देसाई, मरूफ रजा, जयतीरथ राव या फिर चंद्रहास चौधरी। सही आंसर होगा option B. So Maroof Raza is the author of the book titled Contested Lands, India China and the boundary dispute. Contested का मतलब होता है जो विवाद से घिरा हुआ, उसको बोलते हैं कंटेस्टेड। अनुभव अनुभवात्मक पर्यटन के लिए कौन सा राज्य स्ट्रीट परियोजना शुरू करेगा? केरल, गुजरात, राजस्थान या फिर उत्तर प्रदेश। सही आंसर होगा option A. So Kerala will launch street project for experiential tourism. तो देखिए स्ट्रीट नाम का एक प्रोजेक्ट लॉन्च करेगा जो केरला टूरिज्म डिपार्टमेंट है ये सात डिस्ट्रिक्ट में, ताकि यहाँ पर जो विजिटर्स का जो आ, जो आवागमन है उसको बढ़ावा दिया जा सके। और ये जो है United Nations World Tourism Organization जो है UNWTO, इसके स्लोगन से प्रभावित है, इंस्पायर है, जो कि है टूरिज्म फॉर इंक्लूसिव ग्रोथ। बाकी आपको जानना चाहिए जो ये स्ट्रीट है इसका मतलब है sustainable, tangible, responsible, experimental, experiential ethnic tourism hubs. तो ये इसकी फुल फॉर्म है स्ट्रीट की। निम्नलिखित में से किसने भारत के पहले निजी तौर पर विकसित पूर्णतया क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन धवन वन का संचालन किया है? Dhruv space, Agnikul Cosmos, Skyroot Aerospace या फिर बेलाट्रिक्स एरोस्पेस। सही आंसर होगा C. So Skyroot Aerospace has conducted India's first privately developed fully cryogenic rocket engine Dhawan one. तो देखिए हैदराबाद बेस्ड एक प्राइवेट स्पेस टेक्नोलॉजी स्टार्टअप है जिसका नाम है स्काई रूट एरोस्पेस, काफ़ी चर्चा में रहती है। तो इसने जो है फुली क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन बनाया है और ऐसा करने वाले फर्स्ट प्राइवेट स्पेस कंपनी बन गई है। आपको बता दें ये जो इन्होंने क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन बनाया है इसका नाम है धवन वन, और जो हमारे इंडियन रॉकेट साइंटिस्ट रहे हैं सतीश धवन, उनके सम्मान में इसका नाम धवन वन रखा गया है। और ये पूरी तरह से थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी से डेवलप किया गया है। बाकी आपको जानना चाहिए स्काई रूट एरोस्पेस के फाउंडर्स हैं नागा भारत डाका और पवन कुमार चंदाना। पेट्र फियाला ने किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली? ऑस्ट्रिया, हंगरी, स्लोवेनिया या फिर चेक रिपब्लिक। सही आंसर होगा option D. Petr Fiala has been sworn in as the new prime minister of Czech Republic. तो चेक रिपब्लिक के जो प्रेसिडेंट हैं मिलोस जेमन, इन्होंने इसको इनको शपथ दिलाई है प्रधानमंत्री पद की। बाकी आपको जानना चाहिए चेक रिपब्लिक की कैपिटल प्राग है, करेंसी है चेक कोरुना।
हाल ही में स्टीफन सोंडेम का निधन हो गया है, वह एक उल्लेखनीय क्या थे? Scientist, historian and author, composer and lyricist या फिर ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट। सही आंसर होगा option C. Recently Stephen Sondheim passed away, he was a notable composer and lyricist. तो देखिए ये भी ओबिचुरी सेक्शन में आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, काफ़ी जाना माना चेहरा है ये, काफ़ी बड़ा नाम है इस इंडस्ट्री में। तो अमेरिकन कंपोजर एंड लिरिसिस्ट रहे हैं स्टीफन जोशुआ सोंडेम। तो इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो इन्होंने वेस्ट साइड स्टोरी और स्वीनी टोड इन सब के लिए इन्होंने लिखा है। निम्नलिखित में से किसने अक्षय ऊर्जा उत्पादों को विकसित करने के लिए पीटीसी इंडिया के साथ समझौता किया? SJVN, NTPC, JSW energy या फिर टोरेंट पावर। सही आंसर होगा option A. So SJVN has inked pact with PTC India to develop renewable energy products. SJVN का मतलब है सतलुज जल विद्युत निगम। तो सतलुज जल विद्युत निगम ने पीटीसी इंडिया के साथ एक एमओयू साइन किया है, जिसके तहत ये रिन्यूएबल एनर्जी सप्लाई करने पर कार्य करेंगे। देखिए for supplying round the clock renewable energy. Round the clock का मतलब क्या होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। राउंड द क्लॉक का मतलब होता है दिन और दिन रात, यानी कि सातों दिन चौबीस घंटे, इसका मतलब होता है राउंड द क्लॉक। कोई चीज़ आप कहना चाहें तो इस तरह के शब्द आप यूज़ कर सकते हैं, इंग्लिश को थोड़ा एक स्टैंडर्ड दे सकते हैं। राउंड द क्लॉक चौबीस घंटे दिन रात। भारत और किस देश ने ई कॉमर्स ऑपरेटरों पर भारत द्वारा लगाए गए टू परसेंट इक्वलाइजेशन लेवी से संबंधित मतभेदों को निपटाने के लिए समझौता किया है? यूएस, यूके, चाइना या फिर जर्मनी। सही आंसर होगा option A. India and United States have reached an agreement to settle differences relating to the 2% equalization levy imposed by India on e-commerce operators. जानेंगे इसके बारे में। तो देखिए यहाँ पर जो भारत है और यूएस, इसके बीच में विवाद चल रहा था। वो क्या था कि जो ई कॉमर्स ऑपरेटर्स हैं ना यूनाइटेड स्टेट्स में, जिनकी हेडक्वार्टर्स वगैरह हैं, तो उन पे भारत जो है टू परसेंट इक्वलाइजेशन लेवी एक तरह का टैक्स लगा रहा था। तो इसमें यूनाइटेड स्टेट्स और इंडिया के बीच में कुछ डिफरेंसेस थे, तो उनको दूर कर दिया गया है। तो भारत जो है मार्च थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक ये लेवी लगा सकता है, इस तरह का एग्रीमेंट यहाँ पर हुआ है। रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर होगा option D, day of remembrance for all victims of chemical warfare is observed on November thirty. और ये organisation for the prohibition of chemical weapons O P C W इसके प्रावधान में मनाया जाता है। टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में पांच पांच विकेट लेने वाले संयुक्त दूसरे सबसे तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? अक्षर पटेल, आर अश्विन, उमेश यादव या फिर ईशांत शर्मा। सही आंसर होगा option A. So Axar Patel has become the joint second fastest bowler in the history of test cricket to pick up five five wicket hauls.
आगे देखिए जानेंगे इसके बारे में। देखिए अक्षर पटेल जो है 100 सालों में, अभी 100 सालों की बात करें, फर्स्ट प्लेयर ऐसे बन गए हैं जिन्होंने पाँच जो है पाँच विकेट हॉल लिए हैं 7 इनिंग्स और उससे कम में। तो देखिए इससे पहले अगर हम बात करें, वैसे ओवरऑल ये सेकंड बने हैं और सेकंड भी ये जॉइंट बने हैं। किसके साथ? एक तो चार्ली टर्नर, इन्होंने अट्ठारह सौ सतासी अठासी में कारनामा किया था। उसके बाद टॉम रिचर्डसन, इन्होंने अट्ठारह सौ तिरानवे पचानवे में ये कारनामा किया था। और जो फास्टेस्ट प्लेयर हैं जिन्होंने 5 विकेट हॉल लिए हैं, जिन्होंने 5 विकेट लिए हैं सबसे फास्टेस्ट, तो ये हैं आपके रोडनी होग। इन्होंने 1978 में ये कीर्तिमान हासिल किया था केवल 6 इनिंग में, और इन तीनों ने लिया है 7 इनिंग। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Name the governor and CM of Odisha. So Governor Ganeshi Lal and CM Naveen Patnaik. Gudi Padwa festival is celebrated in which state? Answer is Maharashtra. National Organ Donation Day celebrated on which day? Answer is November 27. International Day of Solidarity with the Palestinian people is observed on which day? Answer is November 29. Name the Sweden's first ever female prime minister who resigned hours after she was appointed on November 24, 2021. Answer is Magdalena Andersson. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। कुछ लोगों ने एक क्वेश्चन का आंसर दिया है तो फाइन है, आप इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए, भले एक क्वेश्चन का आंसर आपको आता हो। अब देखते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। यदि आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। C two plus fifty percent formula is related to which issue? Name the governor and chief minister of Kerala. Ambubachi Mela is an annual Hindu mela held at which temple? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है इसके बारे में। Where is the headquarters of organisation for the prohibition of chemical weapon located? ये भी हमने देखा था ना ये क्वेश्चन में, तो आपको हेडक्वार्टर्स बताना है, वहाँ मैंने हेडक्वार्टर्स नहीं बताया था इसी वजह से। The central government sets a minimum support price MSP for how many crops every year based on a formula of one and a half time production cost? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताएं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.